दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र का महत्वपूर्ण टॉपिक पूंजीवाद। इसमें हम देखेंगे कि पूंजीवाद का अर्थ क्या है, इसकी प्रमुख परिभाषाएं क्या है, साथ ही हम देखेंगे कि पूंजीवाद ने सामाजिक संरचना पर क्या प्रभाव डाला है और पूंजीवाद की प्रमुख विशेषताएं और लक्षण कौन-कौन से हैं। अंत में हम पूंजीवाद के प्रमुख कमियों या दोषों के बारे में देखेंगे। यद्यपि पूंजीवाद से कुछ लाभ भी हुए हैं, इसके बारे में हम अत्यंत संक्षेप में जानेंगे। दोस्तों पूंजीवाद एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसके केंद्र में पूंजी या कैपिटल होता है। नाम से ही स्पष्ट है कि पूंजीवाद में पूंजी का विशेष महत्व होता है। पूंजी जिसके अंतर्गत भूमि, मशीनें और उत्पादन के साधन आदि आते हैं, वो पूंजीपति के पास होती हैं और वह इसका प्रयोग निजी लाभ के लिए करता है। औद्योगिक क्रांति ने पूंजीवाद के विस्तार को महत्वपूर्ण अवसर प्रदान किया है। तो आइए देखते हैं दोस्तों पूंजीवाद का अर्थ क्या है। पूंजीवाद पूंजीवाद एक ऐसी प्रणाली है, उत्पादन प्रणाली है जिसमें उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है और उत्पादन का प्रमुख उद्देश्य अधिकाधिक लाभ प्राप्त करना होता है। तो पूंजीवाद का सामान्य अर्थ है दोस्तों ऐसी आर्थिक प्रणाली जिसमें उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है और उत्पादन का प्रमुख उद्देश्य अधिकाधिक लाभ प्राप्त करना होता है। इसको एक फ्लो चार्ट के रूप में हम इस प्रकार देख सकते हैं कि पूंजीवाद एक ऐसी आर्थिक पद्धति है जिसमें पूंजी का निजी स्वामित्व होता है, उत्पादन के साधनों पर व्यक्तिगत नियंत्रण होता है। इस व्यवस्था में स्वतंत्र औद्योगिक प्रतियोगिता होती है तथा उपभोक्ता वस्तुओं का अनियंत्रित वितरण होता है। चैम्बर्स इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार पूंजीवाद की जो परिभाषा है वो इस प्रकार है कि पूंजीवाद वह आर्थिक व्यवस्था है जो पूंजीपति में शक्ति का सृजन करती है। तो चूंकि पूंजीपति के पास उत्पादन के साधन होते हैं, इसलिए पूंजीवादी व्यवस्था पूंजीपति में शक्ति का सृजन करती है। फर्ग्यूसन और क्रेप्स हैं विचारक, उनके अनुसार अपने शुद्ध रूप में मुक्त उद्यम पूंजीवाद एक ऐसी प्रणाली है जिसमें निजी स्वामित्व और आर्थिक निर्णय निजी रूप से लिए जाते हैं। तो ये हमने पूंजीवाद की जो परिभाषाएं हैं उसके बारे में जान लिया। अब आइए देखते हैं पूंजीवाद का जो विकास का चरण है वो कैसा है। तो दोस्तों पूंजीवाद का प्रारंभ वाणिज्यवाद के साथ ही हो गया था, लेकिन औद्योगिक क्रांति ने पूंजीवाद को फलने फूलने और विस्तार का महत्वपूर्ण अवसर प्रदान किया। औद्योगिक क्रांति ने दो वर्गों को जन्म दिया, जिनमें से एक वर्ग साधन संपन्न लोगों का था, जिन्हें धारक या हैप्स कहा जा सकता था, इनके हाथ में उत्पादन के साधन थे और पूंजी तथा उत्पादन पर इनका प्रभुत्व स्थापित हो गया था। इन्हें पूंजीपति वर्ग कहा गया, जिन्हें मार्क्स ने बुर्जुआ कहा था। दूसरी ओर एक ऐसा विशाल वर्ग बन गया था जो साधनहीन लोगों का यानी हैप्स नाट का था। इस वर्ग में वे श्रमिक सम्मिलित थे जिनके पास जीविका अर्जित करने के लिए अपने श्रम के अतिरिक्त कुछ भी नहीं था और इनके पास और कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि वे अपने श्रम को पूंजीपतियों के हाथ में बेचें और पूंजीपतियों ने इनके व्यवस्था का लाभ उठाते हुए इनके श्रम को मनमाने दाम पर खरीद कर इनका शोषण करना प्रारंभ कर दिया। यानी कि फ्लो चार्ट के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि औद्योगिक क्रांति ने दो वर्गों को जन्म दिया, एक साधन संपन्न वर्ग और दूसरा साधनहीन वर्ग। साधन संपन्न वर्ग के पास उत्पादन के साधन थे जिसमें पूंजी और उत्पादन पर प्रभुत्व था इनका, और जो साधनहीन वर्ग था एक विशाल वर्ग था जनसंख्या का, जिसमें इनके पास केवल श्रम ही साधन था, इन्हें श्रमिक वर्ग कहा गया। और उत्पादन के साधन जिनके पास थे यानी साधन संपन्न वर्ग, इनको पूंजीपति या बुर्जुआ कहा गया, लेकिन जो श्रमिक वर्ग था इनको श्रमिक या सर्वहारा कहा गया। साधन संपन्न वर्ग यानी हैप्स का प्रमुख उद्देश्य अधिकाधिक लाभ प्राप्त करना था, जिसके लिए इसने श्रमिकों का अत्यधिक मात्रा में शोषण किया। तो ये था दोस्तों पूंजीवाद का विकास क्रम। इसे आप एक चार्ट के माध्यम से भी समझ सकते हैं। जी डी एच कोल कहते हैं कि पूंजीवाद का परिणाम असुरक्षा है, इसका सीधा संबंध मजदूरी से है। तो दोस्तों जैसा कि स्पष्ट है कि पूंजीवाद में एक साधन संपन्न वर्ग है जिसके पास उत्पादन के साधन हैं, भूमि है, पूंजी है, मशीनें हैं, और दूसरा जो साधनहीन वर्ग है, श्रमिक वर्ग, उसके पास केवल एक ही साधन है, मजदूरी, जो श्रमिकों को अलग करता है, जिसको खरीदा और बेचा जा सकता है। परिणाम स्वरूप श्रमिकों को तभी मजदूरी दी जाती है जब उनके श्रम को खरीदना लाभदायक होता है। यानी पूंजीपति श्रमिकों के श्रम को तभी खरीदता है जब इससे उससे उसका अधिकाधिक लाभ होता हो। तो इसे इस प्रकार हम एक चार्ट के माध्यम से, फ्लो चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसे कि जो पूंजीवाद है इसमें पूंजीपति होता है और ये अपने व्यक्तिगत लाभ के उद्देश्य से पूंजी निवेश करता है। औद्योगिक क्रांति की अवस्था में इसे पूंजीवाद को और अधिक विस्तार मिला, क्योंकि पूंजीवाद जो है वो मुख्य रूप से कैपिटल पर आधारित व्यवस्था है, जो जिसको औद्योगिक क्रांति ने बहुत ही विस्तार प्रदान किया। लेडलर एक विचारक हैं, वो कहते हैं कि औद्योगिक क्रांति का सबसे बड़ा परिणाम यह हुआ कि इससे पूंजीपति को अबाधित लाइसेंस मिल गया कि वह उत्पादन साधनों का व्यक्तिगत लाभ में प्रयोग करे। तो लेडलर की जो उक्ति है या कथन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि औद्योगिक क्रांति का सबसे बड़ा परिणाम यह हुआ कि इससे पूंजीपति को अबाधित लाइसेंस मिल गया कि वह उत्पादन के साधनों का व्यक्तिगत लाभ में प्रयोग करे।
अब आइए समझ लेते हैं पूंजी और पूंजीवादी समाज को। तो कैपिटल और कैपिटलिस्ट सोसाइटी क्या है उसके बारे में हम जान लेते हैं। आर्थिक सिद्धांत के उत्पत्ति, जो आर्थिक सिद्धांत है दोस्तों, उसके अनुसार उत्पत्ति या उत्पादन के पांच प्रमुख साधन माने जाते हैं। पहला है भूमि, दूसरा है श्रम, तीसरा साधन है पूंजी, चौथा संगठन और पांचवा विनियोग। तो भूमि और श्रम को उत्पादन के प्रमुख साधन माना जाता था पहले, लेकिन औद्योगिक क्रांति के दौर में पूंजी का महत्व बढ़ गया और जो पूंजीपति वर्ग था उसके पास पूंजी या उत्पादन का प्रमुख साधन होने के कारण उसने जो अधिकाधिक उत्पादन और अधिकाधिक लाभ के लिए श्रमिक वर्गों का श्रम का उपयोग किया और उनका अधिक से अधिक शोषण किया। तो अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए जो स्थिति है श्रम का प्रयोग किया जाता है और पूंजीपति का लाभ उद्देश्य तो यही होता है कि वह अधिक से अधिक उत्पादन करे और उस अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करे। और पूंजीवादी समाज, पूंजीवादी समाज कैसा है इसके बारे में जान लेते हैं। पूंजीवादी समाज अनेक विसंगतियों से युक्त है। संपूर्ण व्यवस्था का आधार आर्थिक होता है। जो पूंजीवाद समाज है इसमें संपूर्ण व्यवस्था का आधार आर्थिक होता है और अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए पूंजीपतियों द्वारा श्रमिकों का शोषण किया जाता है। श्रम यहाँ पर खरीद बिक्री की वस्तु हो जाती है और पूंजी के द्वारा श्रम की खरीद बिक्री यहाँ पर की जाती है। समाज का बंटवारा दो वर्गों में हो जाता है, एक साधन संपन्न वर्ग और दूसरा साधनहीन वर्ग। तो ये सब सामाजिक संरचना के महत्वपूर्ण बदलाव हैं और यहाँ पर समाज का बंटवारा जो दो वर्गों में, पूंजीपति और श्रमिक वर्ग के रूप में हो जाता है। तो पूंजीवादी समाज अनेक विसंगतियों से युक्त है। संपूर्ण व्यवस्था आर्थिक आधार पर निर्मित होती है और अधिकतम लाभ के लिए पूंजीपतियों द्वारा श्रमिकों का शोषण होता है। श्रम यहाँ पर खरीद बिक्री की वस्तु बन जाती है और पूंजी के द्वारा श्रम की खरीद बिक्री होती है। समाज का बंटवारा दो वर्गों में हो जाता है, एक साधन संपन्न वर्ग, एक साधनहीन वर्ग। पूंजीपति साधन संपन्न वर्ग है जिसे बुर्जुआ वर्ग कहा जाता है और साधनहीन जो वर्ग है वो अपने श्रम को बेचकर जीवन यापन करता है, इसे श्रमिक या सर्वहारा वर्ग कहा जाता है। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों पूंजीवाद की विशेषताएं या इसके प्रमुख लक्षण कौन-कौन से हैं। इसे हम पॉइंट के रूप में देखेंगे। पूंजीवाद में पूंजी पर व्यक्तिगत स्वामित्व होता है। तो पूंजीवाद का प्रमुख लक्षण है पूंजी पर व्यक्तिगत स्वामित्व।
पूंजीवाद में उत्पादन व्यक्तिगत लाभ के लिए किया जाता है। तो दूसरा प्रमुख बिंदु है व्यक्तिगत लाभ। पूंजीवाद में उत्पादन व्यक्तिगत लाभ के लिए किया जाता है। तीसरा प्रमुख बिंदु है पूंजीवाद में बड़े पैमाने पर उत्पादन पर बल दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूंजीपति का उद्देश्य जो होता है वो अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करना होता है, इसलिए पूंजीवाद में लार्ज स्केल प्रोडक्शन पर बल दिया जाता है। चौथी विशेषता है पूंजीवाद में एकाधिकार यानी मोनोपोली प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, क्योंकि पूंजीवादी, कोई भी पूंजीवादी चाहता है कि वो बाजार पर एक नियंत्रण स्थापित करे और केवल उसका ही एकाधिकार रहे ताकि उसको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। इसके अलावा जो पांचवी विशेषता है पूंजीवाद की वो ये है, पूंजीवाद और औद्योगिक क्रांति एक दूसरे के पूरक हैं, क्योंकि औद्योगिक क्रांति की दशा में पूंजीवाद के विस्तार को सर्वाधिक अवसर मिला है। छठा जो प्रमुख विशेषता है पूंजीवाद की वो ये है कि पूंजीवाद लेसेज फेयर या हस्तक्षेप के सिद्धांत पर आधारित है। पूंजीवाद एडम स्मिथ हस्तक्षेप के सिद्धांत के प्रतिपादक माने जाते हैं और पूंजीवाद इसी सिद्धांत पर स्वतंत्र तंत्र पे मांग और पूर्ति के स्वतंत्र धारणा पर आधारित है। अगली विशेषता है पूंजीपतियों में गला काट प्रतिस्पर्धा होती है। कट थ्रोट कंपटीशन पूंजीवाद की प्रमुख विशेषता है। इसके अलावा पूंजीवाद में समाज दो वर्गों में बट जाता है, एक वर्ग साधन संपन्न वर्ग का और दूसरा साधनहीन वर्ग का। तो इस कारण दोनों वर्गों में अपने अपने हितों के लिए टकराव होता है और कभी-कभार वर्ग संघर्ष की उत्पत्ति होती है। पूंजीवाद में श्रमिकों द्वारा उत्पन्न जो अतिरिक्त मूल्य है वो पूंजीपतियों के हाथ में चला जाता है। पूंजीपति उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व रखते हैं और श्रमिकों के शोषण के द्वारा अधिकतम लाभ प्राप्त करते हैं। जो मूल्य अतिरिक्त मूल्य श्रमिकों को मिलना चाहिए वो पूंजीपतियों के हाथ में चला जाता है। अगली विशेषता है पूंजीवाद वर्ग चेतना को जन्म देता है, जिसके कारण श्रमिक वर्ग संगठित होता है। ये मार्क्स की अवधारणा थी कि जब पूंजीवाद में वर्ग चेतना की उत्पत्ति होगी और उसके कारण श्रमिक वर्ग संगठित होगा और पूंजीपतियों के खिलाफ संघर्ष करेगा। साम्राज्यवाद पूंजीवाद का अंतिम चरण है। तो जो साम्राज्यवाद है उसका अर्थ राज्य का क्षेत्रीय विस्तार करना होता है अपने लाभ के लिए, आर्थिक लाभ के लिए, राजनीतिक लाभ के लिए। तो जो पूंजीवाद साम्राज्यवाद है वो पूंजीवाद का अंतिम चरण है, क्योंकि पूंजीवाद अपने चरम अवस्था में साम्राज्य का विस्तार या क्षेत्रीय विस्तार करना चाहता है ताकि अधिक से अधिक आर्थिक और राजनीतिक लाभ प्राप्त किया जा सके। इसके अलावा पूंजीवाद अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक आंदोलन को भी जन्म देता है, क्योंकि मार्क्स का जो स्पष्ट आह्वान था कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक आंदोलन पूंजीवाद की देन है। दोस्तों, पूंजीवाद की लक्षण और विशेषताओं के बाद आइए देख लेते हैं पूंजीवाद के प्रमुख दोष कौन-कौन से हैं, पूंजीवाद की प्रमुख कमियां या प्रमुख दोष। तो पहला है, पूंजीवाद में समाज दो वर्गों में बंट जाता है, जिसमें एक साधन संपन्न वर्ग और साधनहीन वर्ग है, यानी कि इसमें सामाजिक असमानता उत्पन्न होती है। पूंजीवाद का सबसे बड़ा दोष है सामाजिक असमानता, यानी कि समाज का विभाजन, वर्ग में विभाजन हो जाता है। धनी और अधिक धनी हो जाते हैं तथा निर्धन और भी निर्धन होते जाते हैं। पूंजीवादी व्यवस्था की एक सबसे बड़ी खामी ये है कि इसमें धनी और अधिक धनी होते जाते हैं और निर्धन और भी अधिक निर्धन होते जाते हैं। इसके अलावा अधिकांश देशों में पूंजी का असमान वितरण होता है। पूंजी का असमान वितरण इस कारण होता है क्योंकि एक वर्ग का साधन पर अधिकार है उत्पादन के साधनों पे और दूसरे वर्ग के पास कुछ नहीं होता है, उस उसे केवल अपने श्रम के द्वारा जीविकोपार्जन करना होता है। इसलिए इन अधिकांश देशों में पूंजी का असमान वितरण हो जाता है। पूंजीवाद साम्राज्यवाद को जन्म देता है, जो कि नैतिक रूप से उचित नहीं है। इसके अलावा जो पांचवी विशेषता है, पूंजीवाद वर्ग संघर्ष को उत्पन्न करता है, जो समाज में क्रांति का कारण बनता है। वर्ग संघर्ष इसलिए क्योंकि पूंजीवाद समाज को दो वर्गों में बांट देता है, साधन संपन्न और साधनहीन। तो जब साधनहीन वर्ग में वर्ग चेतना की उत्पत्ति होती है तो वो वर्ग संघर्ष करता है, जिससे समाज में व्यवस्था भंग होती है और क्रांति को बल मिलता है। पूंजीवाद में स्त्री श्रम तथा बाल श्रम का भी शोषण होता है। पूंजीवाद में ऐसे तो श्रमिकों का शोषण होता ही है, लेकिन यहाँ पे स्त्री श्रम और बाल श्रम का शोषण अधिक मात्रा में होता है, क्योंकि स्त्रियों को उनके मजदूरी के हिसाब से कम वेतन दिया जाता है, उसी प्रकार बालकों के भी साथ व्यवहार किया जाता है। पूंजीवाद की जो सातवीं प्रमुख कमी है या दोष है, वो ये है कि ये गला काट प्रतियोगिता को प्रोत्साहित करता है, जिसमें कोई एक दूसरे का हितैषी नहीं होता है, सभी अपना अधिक लाभ अधिकतम करना चाहते हैं। आठवीं विशेषता है, पूंजीवाद में श्रम, पूंजी तथा संसाधनों का अंधाधुंध दोहन होता है। पूंजीवाद में श्रम, पूंजी और संसाधनों का अंधाधुंध दोहन होता है। ये केवल इसलिए होता है कि अधिक से अधिक उत्पादन किया जाए और अधिकाधिक लाभ प्राप्त किया जाए। पूंजीवाद की अगली कमी यह है कि पूंजीवादी व्यवस्था अराजकता को जन्म देता है और पूंजीवाद में बड़े पूंजीपति छोटे पूंजीपतियों को खा जाते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी कमी है पूंजीवाद की, क्योंकि इसमें जो बड़ा पूंजीपति होता है वो अधिकाधिक उत्पादन करके वस्तुओं के रेट को या मूल्य को कम कर सकता है, जिससे उसकी बिक्री या सप्लाई बढ़ जाती है और छोटे पूंजीपति इस मामले में बर्बाद होने लगते हैं। तो कहा जाता है कि पूंजीवाद में जो बड़े पूंजीपति हैं वो छोटे पूंजीपतियों को खा जाते हैं। इसके अलावा पूंजीवाद चारित्रिक तथा नैतिक पतन का भी कारण होता है। पूंजीवाद की एक बहुत बड़ी कमी है कि ये चारित्रिक और नैतिक पतन का कारण होता है। इसके अलावा जो पूंजीवाद की एक महत्वपूर्ण कमी ये है कि पूंजीवाद बेरोजगारी या बेकारी को बढ़ाता है। इसमें अधिकाधिक उत्पादन करने के लिए मशीनों का अधिक प्रयोग किया जाता है, जिसके कारण बेरोजगारी बढ़ती है। इससे अधिक मात्रा में भूखे तथा नंगे लोग उत्पन्न होते हैं। तो दोस्तों, इसमें हमने देख लिया पूंजीवाद के प्रमुख दोष कौन-कौन से हैं। ऐसे पूंजीवाद की कुछ पूंजीवाद के कुछ लाभ भी हैं या फायदे हैं, जैसे इसमें उपभोक्ताओं के ज़रूरतों के अनुसार वस्तुओं का उत्पादन होता है, अनेक प्रकार की और अनेक किस्मों की वस्तुओं का उत्पादन होता है। उपभोक्ता की संतुष्टि को ध्यान में रखकर जो पूंजीवाद है इसमें वस्तुओं का उत्पादन होता है। इसके अलावा इसमें पूंजी निर्माण और किसी भी राष्ट्र के आर्थिक विकास का मार्ग प्रशस्त होता है और यह नए उद्यमियों को जोखिम लेने और नवाचार यानी इनोवेशन को प्रोत्साहित करता है। इसलिए पूंजीवाद देश में वैज्ञानिक व तकनीकी प्रगति में भी सहायक है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा पूंजीवाद क्या है यानी What is Capitalism, इसका अर्थ हमने देखा, परिभाषा देखी और प्रमुख विशेषताएं हमने देखा, पूंजीवाद के प्रमुख कमियों और इसके फायदे के बारे में देखा, पूंजीवाद ने सामाजिक संरचना पे क्या प्रभाव डाला है इसके बारे में हमने अत्यंत विस्तार से देख लिया है। दोस्तों, आप इसका pdf भी प्राप्त कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें।